दोस्तों, ये कहना गलत नहीं हुआ कि भारत मालदीव को तमाम तरह की खाने पीने की चीज़ें पेट्रोलियम, गैस और मेटल्स एक्सपोर्ट करता आया है, लेकिन मालदीव के नए राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज़्ज़ू का भारत को लेकर के जो रवैया रहा है, इससे भारत और मालदीव के रिश्ते अब शायद पहले जितने बेहतर नहीं रहेंगे। आपको बता दें, भारत मालदीव को हर साल आधा मिलियन यूएस डॉलर से भी ज़्यादा के पेट्रोलियम और गैस एक्सपोर्ट करता आया है, जिससे मालदीव की अर्थव्यवस्था को एक एनर्जी सपोर्ट मिल रहा था। लेकिन अब शायद भारत की तरफ से होने वाले इस एक्सपोर्ट में आपको बड़ी कटौती देखने को मिल सकती है, क्योंकि भारत ने रिसेंटली श्रीलंका के साथ में एक बड़ी डील को फाइनलाइज किया है, जिसमें भारत अब श्रीलंका को डायरेक्टली गैस एक्सपोर्ट करने वाला है। और यदि आपने नोटिस किया हो तो भारत की तरफ से जो टूरिस्ट मालदीव में जाया करते थे, अब उन्होंने श्रीलंका की ओर जाना शुरू कर दिया है। तो आप इसे भारत की एक बड़ी स्ट्रेटेजी बोल सकते हैं। फिलहाल पूरी रिपोर्ट क्या है आज के इस वीडियो में जानते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको भारत की एक ऐसी स्ट्रेटजी बताने वाले हैं जिससे आप खुश हो जाएंगे। असल में आपने नोटिस किया होगा कि भारत ने पिछले एक से दो सालों में long term gas agreement sign किए हैं। रिसेंटली कतर के साथ में करीब 78 बिलियन यूएस डॉलर की डील साइन की गई है। इसके अलावा कई अलग अलग देशों से भारत इस चीज़ पर काम करना शुरू कर चुका है। लेकिन डोमेस्टिकली भारत के अंदर जो नेचुरल गैस प्रोड्यूस की जा रही है, इसे भारत एक्सपोर्ट का टारगेट कर रहा है, जहां पर अब भारत श्रीलंका में एक बड़ा एक्सपोर्ट करने वाला है और यह सारा एक्सपोर्ट पेट्रोनेट के माध्यम से किया जाएगा। आपको बता दें, पेट्रोनेट एक ज्वाइंट वेंचर है जिसमें oil and natural gas, gas authority of India limited, BPCL और इंडियन ऑयल का ज्वाइंट वेंचर से तैयार किया गया है। इस पेट्रोनेट के तहत ये सभी कंपनियां नेचुरल गैस को इंपोर्ट कराती हैं, जिसके बाद पूरे देश के अंदर इस गैस को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। वहीं पेट्रोनेट के पास कोची में एक काफी बड़ी यूनिट है, जहां पर वो अलग अलग देशों से गैस इंपोर्ट करा करके कलेक्ट करते हैं और वहां से पूरे देश के अंदर गैस को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। और अब प्लानिंग ये है कि इसी लोकेशन से श्रीलंका तक एक पाइपलाइन भेजी जाएगी, जिसके माध्यम से भारत गैस डायरेक्टली श्रीलंका के अंदर एक्सपोर्ट करने वाला है। आपको बता दें, श्रीलंका के अंदर ट्रांसपोर्टेशन से लेकर के अलग अलग इंडस्ट्री में इस गैस का इस्तेमाल किया जाएगा। साथ ही श्रीलंका के अंदर कई ऐसे पावर प्लांट हैं जिन्हें गैस से ऑपरेट किया जाता है, तो उनके लिए भी काफी ज्यादा हेल्प होने वाली है। आंकड़ों के मुताबिक भारत एक दिन में करीब 850 टन गैस को एक्सपोर्ट करने वाला है श्रीलंका में, और इस पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट करीब 2500 करोड़ रुपए है।
फिलहाल भारत की तरफ से श्रीलंका को भेजी गई इस मदद पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।